Good morning dear student, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Chaitanya JRF academy पर। आईसीटी का हमारा जो टॉपिक स्टार्ट हो चुका है कंप्यूटर, उसमें हमने लास्ट क्लास में ये देखा था कि कंप्यूटर कहते किसे हैं, कंप्यूटर का निर्माण किन दो चीज़ों से हुआ है, ये ओवरऑल हमने देख लिया है। अब आगे की जो हमारी आ, क्लास है वो हम कंटिन्यू करते हैं। जल्दी से आप सभी क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, देन स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। जल्दी से सभी क्लास को लाइक करें, शेयर करें और अपने जो भी न्यू विद्यार्थी हैं क्लास के अंदर जिन्होंने आज पहली बार अपनी क्लास को ज्वाइन किया है वो सभी अपने आपका अपना चैनल है, आपका अपना प्लेटफॉर्म है, इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। ओके, तो मुझे ये बताइए एनी वन गेस कि कौन मुझे ये बता सकता है कि कंप्यूटर का निर्माण किन दो चीज़ों से हुआ है, क्योंकि मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को बार बार रिपीट करके इन चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से बताया था। तो मुझे ये बताइए कि कंप्यूटर का निर्माण किन दो चीज़ों से हुआ है, मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ाया है, जल्दी से बताइए, कमेंट कीजिए किन दो चीज़ों से आपके कंप्यूटर का निर्माण हुआ है, वो चीज़ें मुझे बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए कि कंप्यूटर का निर्माण किन दो चीज़ों से मिलकर के हुआ है, या ऐसी कौन सी दो चीज़ें हैं जिनके मिलने से आपके कंप्यूटर को असेंबल किया जाता है या आपके कंप्यूटर का निर्माण होता है और उनका अपने आप में एक बहुत बड़ा योगदान या रोल रहता है। यस, देखिए फर्स्ट है आपके हार्डवेयर, क्या है? हार्डवेयर है। सेकंड है आपका सॉफ्टवेयर, क्या है? सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो है आपके कंप्यूटर निर्माण में बहुत ही यूज़फुल है। ये दोनों ही, ये दो चीज़ें बहुत ही आवश्यक है आपके कंप्यूटर निर्माण में। अब मुझे ये बताइए कि हमने ये तो लास्ट क्लास में देख लिया था कि इन दो चीज़ों से आपके कंप्यूटर का निर्माण होता है, ठीक है। अब ये बताइए कि हार्डवेयर किसे कहते हैं और सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, आप लोगों को मालूम होगा और याद भी होगा क्योंकि लास्ट क्लास में हमने ये चीज़ें बहुत अच्छे से देखी है। तो हार्डवेयर किसे कहते हैं? हार्डवेयर वो होते हैं जिन्हें हम छू सकते हैं, जिन्हें हम छू सकते हैं, जिन्हें हम छू सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं? हार्डवेयर कहते हैं। और जिन्हें हम छू नहीं सकते उन्हें हम क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर कहते हैं। अब हार्डवेयर क्या होते हैं कि ये सभी, जैसे अभी आपका ये कीबोर्ड शो हो रहा है आपको, यहाँ माउस है, ये आपका सीपीयू है और ये मॉनिटर है। हमने लास्ट क्लास में देखा था, आपको बताया भी था और आगे अभी फिर से हम एक बार डिटेल में देखने वाले हैं। तो ये जो आपके कंप्यूटर के अंदर जो आपका ये स्क्रीन है पूरा, ये मॉनिटर है आपका, ये सीपीयू है, ये आपका सीपीयू है, ये कीबोर्ड है।
ये तो मालूम होगा ना सभी को। ये आपका माउस है, ये आपका मॉनिटर है, ठीक है, ये आपका मॉनिटर है और ये सीपीयू है जिसे हम मस्तिष्क कहते हैं कंप्यूटर का। अब मुझे ये बताइए कि अगर ये पूरा कंप्यूटर जो है आपको जो शो हो रहा है पूरा स्क्रीन के ऊपर, जो हमारे आईसीटी के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंप्यूटर, इसके अंदर ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो पूरे हार्डवेयर जो लगे हुए हैं जिनको असेंबल किया गया है, इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हार्डवेयर कहते हैं। ये जो सारे उपकरण लगे हुए हैं, ये जितने भी उपकरण लगे हुए हैं आपका, चाहे वो सीपीयू हो, चाहे माउस हो, आपका कीबोर्ड हो, ये सारी चीज़ें क्या है, आपकी हार्डवेयर है, ठीक है। अब आपके एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन बनते हैं वो आपकी लिस्ट जो है उनमें से पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से हार्डवेयर कौन-कौन से हैं, सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, हार्डवेयर किसे कहते हैं, कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। आगे हम पर्टिकुलरली हार्डवेयर को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, सॉफ्टवेयर को भी पढ़ेंगे, क्योंकि करंट से रिलेटेड होकर के बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। मतलब दो से तीन क्वेश्चंस आपको देखने को जरूर मिलते हैं। तो अब ये देखिए यहाँ पे कि आपको ये ना पता हो गया कि हार्ड हम कंप्यूटर कहते किसे हैं एग्जैक्टली। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से मिलकर के निर्माण होता है कंप्यूटर का, इसे कंप्यूटर कहते हैं। ये एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। आगे देखते हैं ये, और ये सारी मैंने चीज़ें आपको जो है लास्ट क्लास में पढ़ा दी थी। अब देखिए नेक्स्ट, आप लोग जिन्होंने पुरानी क्लास हमारी नहीं देखी है, प्रीवियस क्लासेस, वो जरूर देख लें। नेक्स्ट देखते हैं कि सरल शब्दों में आप कह सकते हैं कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। अब ये जो आपके वर्ड्स लिखे हुए हैं, ये जो कीवर्ड्स लिखे हुए हैं, इन्हें क्या करना है, रिमेंबर रखना है, याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में कई बार ऐसे जो कथन और तर्क वाले जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें क्या होता है, ये आपके आ, कुछ कीवर्ड्स होते हैं जो लिखे आते हैं और आपको पूछा जाता है कि क्या ये सही है, निम्नलिखित में से कौन से सत्य हैं, कौन से असत्य हैं, सत्य असत्य के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो आप लोगों को ये चीज़ें याद रखनी है। और इसका उपयोग जो है वो क्या क्यों किया जाता है, तेजी से गणना करने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर का उपयोग क्यों किया जाता है, तेजी से गणना करने के लिए किया जाता है। अब वो गणना करने के लिए, अब आप सोच रहे होंगे कि गणना तो हम भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है one thousand, two thousand, three thousand. अब ये वाली अगर आपको काउंटिंग करने के लिए कहा जाए और आपको मैं बोलूं कि इसकी कैलकुलेशन कीजिए, तो इसकी कैलकुलेशन आप कैसे करेंगे, बहुत इजीली करेंगे कि थ्री टू फाइव और वन सिक्स, तो ये तो सिक्स थाउजेंड हो गया। आप एकदम क्विक आंसर करेंगे। क्या करेंगे, एकदम क्विक आंसर करेंगे। आप एग्जाम में अपने जैसे आईसीटी के अंदर, आईसीटी हमारा यूनिट है, ऐसे ही आपका मैथ वाला यूनिट है, टेन यूनिट्स है आपके फर्स्ट पेपर के अंदर, तो उस फर्स्ट पेपर के अंदर टेन यूनिट में आपका मैथ भी है, तो उस मैथ के अंदर आपने देखा होगा मैथ के पेपर में आपने देखा होगा कि आपके पाँच से छः जो भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं उनकी जब आप कैलकुलेशन करते हैं, चाहे आपके वो परसेंटेज बेस वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं या जो भी आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करने में अगर इजी है तो एक मिनट का समय लगेगा, दो मिनट का भी लग सकता है कैलकुलेशन में, पाँच मिनट का भी लग जाता है और कई बार आप दस मिनट जो है एक क्वेश्चंस के ऊपर पूरा दस मिनट निकाल देते हैं। कितना? दस मिनट निकाल देते हैं। तो आप जो कैलकुलेशन कर रहे हो उसमें और एक कंप्यूटर जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है वो जो कैलकुलेशन कर रहा है उसमें बहुत ही अंतर है, क्योंकि वो जो कैलकुलेशन करेगा वो बहुत ही स्पीडली करेगा। और एक मनुष्य जो है, एक मस्तिष्क, मनुष्य मस्तिष्क जो है, मानव का मस्तिष्क जो है वो क्या करेगा, इजी जो आपकी कैलकुलेशन होती है वो तो आप बहुत इजीली कर लेंगे, फटाफट से कर लेंगे। वहीं अगर आपको मैं sixty seven, eighty five, sixty four, fifty four और इस तरीके की मतलब थोड़ी सी जो है बहुत ही टफ, मैंने जस्ट एग्जांपल दिया है कि ऐसे टफ अगर आपको कैलकुलेशन करने के लिए दिया जाए, ये तो बहुत छोटी लिखी है, मिलियंस में या बिलियंस में अगर आपको मैं कैलकुलेशन करने के लिए बोलूँगी तो वो कैलकुलेशन करने में आपको क्या होगा, थोड़ी सी दिक्कत आएगी, ठीक है। अब वो जो दिक्कत आएगी उस दिक्कत को दूर करने के लिए आपके वैज्ञानिकों ने क्या किया है, आपको कंप्यूटर जो है वो भारी समझ सकते हैं कि कंप्यूटर जो है आपकी तेज़ी से गणना करने के लिए काम आता है। यस, कंप्यूटर का सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला फुल फॉर्म जो है आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि इसका फुल फॉर्म जो है वो common operating machine purposely use for technological एवं एजुकेशनल रिसर्च है। क्या लिखा हुआ है कि इसकी जो मतलब सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला फुल फॉर्म, मतलब अलग-अलग फुल फॉर्म्स जो है आपको देखने को मिलेगी, लेकिन सबसे ज़्यादा यूजफुल जो आपको देखने को मिलेगा तो वो फुल फॉर्म ये है आपकी कि common operating machine purposely use for technological and educational research. अगर आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपको ये याद होना चाहिए। तो आप ये थोड़ी सी टर्म्स जो है ये याद रखना, क्योंकि कई बार ये common operating machine purposely use for technological and educational research आपके लिखा हुआ आएगा। अच्छा, अब ये बताइए कि इसमें जो जैसे लिखा हुआ है educational research, technological, machine purposely used, ये सारे वर्ड्स इसमें लिखे हुए हैं जो अपने आप में एक अलग ही क्या कर रहे हैं, परिभाषा क्रिएट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ लिखा है कंप्यूटर का ये फुल फॉर्म सिर्फ एक मिथक है, ये सिर्फ एक मिथक है, ये एक सिर्फ भ्रम है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसका कोई उचित अर्थ नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब कंप्यूटर का आविष्कार किया गया था तो केवल गणना करने वाली मशीन थी ये, ठीक है। क्योंकि जब कंप्यूटर का आविष्कार किया गया था तब वहाँ आपको कोई रिसर्च या आप अपने, अभी जैसे आप अपने लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ें अपलोड करते हैं, आ, या आप अपने उनसे बहुत सारी चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मतलब अभी बहुत ज़्यादा जो ट्रेंडी हो चुकी है सारी चीज़ें, आप लोगों को वो देखने को मिलती है, आप न्यूज़ वगैरह देख सकते हैं। लेकिन जब इसका आविष्कार हुआ था कंप्यूटर का, उस वक्त आपने देखा होगा कि ये सिर्फ और सिर्फ गणना कर सकता था, गणना करने वाली मशीन थी ये, ना कि आपके इसमें रिसर्च, एजुकेशनल पर्पसली यूज़ आप पर्सनली यूज़ नहीं कर सकते थे। तो ये सारी चीज़ें इसीलिए कहा गया है कि कंप्यूटर का ये फुल फॉर्म सिर्फ एक मिथक है। तो अगर कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, कथन तर्क वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए। क्या है, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये सिर्फ एक मिथक है, इसका जो ये फुल फॉर्म लिखा हुआ है ये रियल में नहीं है, क्योंकि ये जब कंप्यूटर का आविष्कार हुआ था तो ये सिर्फ गणना करने वाली मशीन थी। आगे देखिए, अब है नेक्स्ट आपके कंप्यूटर के जनक। क्या है कंप्यूटर के जनक? एग्जाम में अब आप लोग सोचोगे कि ये तो हमें मालूम है क्योंकि हमने स्कूल टाइम में भी पढ़ा है और हमने कॉलेज में भी अगर आ, आने के बाद में कोई कंपटीशन एग्जाम दिए हो या कंप्यूटर साइंस अगर आपके है तो डेफिनेटली आपको जो है आ, पढ़ने को मिले मिला होगा। लेकिन क्या होता है, कई बार जो चीज़ें बहुत ईजी लगती है ना, वही हमारे दिमाग से मिस हो जाती है एग्जाम में, एग्जाम में मिस हो जाती है। तो हमें ऐसा काम नहीं करना है कि इजी से इजी जो चीज़ है हमारी वो हमारे एग्ज़ाम के अंदर आए और हम उसे सॉल्व ना कर पाएँ। तो ऐसा काम हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। ठीक है, तो ऐसा काम हमें बिल्कुल भी नहीं करना है कि हमें बहुत अच्छे से सारी चीज़ें मालूम है लेकिन जो आ, स्टार्टिंग की जो इजी चीज़ें हैं वो हम बिल्कुल दिमाग से स्लिप कर दें। तो आप देख सकते हैं कि अगर आपको कंप्यूटर के जनक कहा जाए या कंप्यूटर का आविष्कार सर्वप्रथम किसने किया, तो चार्ल्स बेवेज ने किया था। किसने किया था? चार्ल्स बेवेज ने किया था। ये आपके सामने उनकी फ़ोटो है, आप देख सकते हैं इमेज में कि ये चार्ल्स बेवेज हैं। अब ये आपको इनकी इमेज के पीछे एक मशीन दिख रही होगी, इनके पीछे ये एक मशीन दिख रही होगी, ठीक है, मशीन दिख रही है आप लोगों को? आप लोगों को मशीन दिख रही है पीछे? देखिए एक बार जल्दी से देखिए, ये इमेज दिख रही है ना अच्छे से, एक बार कमेंट करके बताइए मुझे। ये जो आपकी इमेज है, ये आपके इमेज जो नजर आ रही है, इसका आविष्कार किसने किया था? इस कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? चार्ल्स बेवेज ने किया था। किसने किया था? चार्ल्स बेवेज ने किया था। इन्हें कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। इन्होंने सर्वप्रथम कंप्यूटर का आविष्कार किया था। अब ये जो आपको पीछे कंप्यूटर नजर आ रहा है, इसे एनालिटिकल कंप्यूटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे एनालिटिकल कंप्यूटर कहा जाता है, क्योंकि कई बार जो है आपको कंफ्यूजन होता है कि पीछे जो लाइन लिखी हुई थी, पीछे जो लाइन लिखी हुई थी कि ये सिर्फ एक मिथक है क्योंकि केवल गणना करने वाली मशीन है, तो अब इसको मैं प्रूफ कर सकती हूँ कि कैसे कि ये सिर्फ गणना करने वाली मशीन थी। कि ये आपको जो मशीन पीछे नज़र आ रही है, मैं इमेज लगाना भूल गई आपके कि इमेज में पर्टिकुलरली इसकी इमेज आपको दिखा दी, तो अभी आप लोग जस्ट एक ये जो इधर की इमेज है उससे आइडिया लगा सकते हैं कि क्या इस इमेज के अंदर आपको कहीं माउस नज़र आ रहा है, क्या आपको कहीं कीबोर्ड नज़र आ रहा है, क्या आपको यहाँ पे मॉनिटर नजर आ रहा है, ठीक है, क्या आपको यहाँ पे कहीं सीपीयू नजर आ रहा है? बताइए मुझे जल्दी से कि आपको यहाँ इस इमेज के अंदर क्या नजर आ रहा है। ये एक प्रकार से सिर्फ मशीन नजर आ रही है आपको कि हाँ कोई मशीन है ना, इसमें आपको कोई मदरबोर्ड नजर आ रहा है यहाँ पे, ना कीबोर्ड कहीं दिख रहा है आपको, ना ही आपको माउस नजर आ रहा होगा यहाँ पे, ना ही सीपीयू नजर आ रहा है, ठीक है। सीपीयू देखा है ना सबने, सीपीयू कैसा होता है आगे हम पढ़ेंगे उसके बारे में डिटेल में। तो यहाँ इस इमेज में आप देख सकते हैं कि कहीं भी आपको ये उपकरण नजर नहीं आ रहे। और मैंने आप लोगों को जो पढ़ाया था कि किन दो चीज़ों से मिलकर कंप्यूटर बना है, तो इस कंप्यूटर का जो निर्माण किया गया था इसको एनालिटिकल कंप्यूटर कहा जाता है। आगे देखिए एक बार, बेवेज को कुछ लोग कंप्यूटर का जनक मानते हैं। पहला कंप्यूटर आधुनिक मशीनों से मिलता जुलता है। अब ये जो लाइन लिखी हुई है कि पहला कंप्यूटर जो है, ये वाला आपका पहला कंप्यूटर, ये इमेज में आपको नजर आ रहा है कि पहला कंप्यूटर क्या है, आधुनिक मशीनों से मिलता जुलता है। अभी जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज वगैरह आपने देखी हो, जहाँ पे कारखानों में काम वगैरह चलते हैं, तो आपने देखा होगा बड़ी बड़ी मशीन्स वगैरह, या जा कर के नहीं भी देखा हो आपने किसी जगह काम करते हुए, तो आपने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा कि अभी की जो आधुनिक मशीनें आ रही है, अभी की जो आधुनिक मशीनें हैं आपकी, वो इनसे मिलती जुलती है, क्योंकि ये एक ऐसा कंप्यूटर बना था जिसके अंदर ना माउस था, ना सीपीयू था, ना कीबोर्ड था, किसी प्रकार की कोई चीज़ यहाँ पे, किसी भी प्रकार का कोई उपकरण या ऐसा इसका फीचर्स जो है आपको ऐसे फीचर्स नहीं दिखे होंगे। ये आपका मदरबोर्ड हो गया, ये आपका माउस हो गया, यहाँ सीपीयू ले लेते हैं। तो इस प्रकार से ये बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। वो एक मशीन नज़र आ रही है जिसमें गणना की जाती है, जिसमें क्या किया जाता है, सिर्फ और सिर्फ गणना करने का काम किया जाता था। अभी अभी के जो आपके कंप्यूटर है उनमें आप कितना कुछ कर सकते हैं वो आप लोग खुद देख रहे हैं, क्योंकि आपके हाथ में जो मोबाइल है, एंड्रॉयड फ़ोन जो है, वो कंप्यूटर का ही बहुत छोटा रूप आप लोगों के हाथ में है। आगे देखेंगे ये तो पहला कंप्यूटर आधुनिक मशीनों से मिलता जुलता है। अब आप लोग सोचेंगे कि ये तो हमको आता है। एग्जाम के अंदर जब कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चंस आते हैं तो उनमें कई बार लिखा होता है कि हाँ प्रथम कंप्यूटर का निर्माण किया था, लेकिन प्रथम कंप्यूटर में भी किसका निर्माण किया था, तो एनालिटिकल आपके कंप्यूटर जो है उसका निर्माण किया था। आगे और बताएंगे आपको। आज हम देखते हैं कि इस आविष्कार को चार्ल्स बेवेज ने 1833 से 1871 के बीच में किया गया था। इसका जो आविष्कार हुआ था, ये एनालिटिकल कंप्यूटर जो है आपका, इसका निर्माण कब किया गया था, इसका आविष्कार कब किया गया था, इसका विकास कब किया गया था, 1833 और 1871। अब आप लोग सोचेंगे दो दो डेट कैसे हैं और इतना लंबा गैप कैसे है, तो अलग-अलग जो आपके विचारक हैं उन्होंने अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग बातें लिखी है। तो लिखने वाले ने दोनों ही चीज़ों पे ऑथेंटिकली बोला है कि 1833 भी सही है और 1871 भी सही है। तो अभी क्या है, रिसेंटली जो भी एग्जाम आते हैं उसमें 1833 और 1871 जो है दोनों ही ऑप्शन डेट जो है आपको देखने को मिलती है। तो ये दोनों ही डेट बोल सकते हैं कि चार्ल्स बेबेज ने इसका जो आविष्कार किया था वो 1833 से 1871 के बीच में किया था। ठीक है, अब देखिए उन्होंने एक उपकरण विश्लेषणात्मक इंजन विकसित किया। इसे हम जो आपका एनालिटिकल कंप्यूटर है इसे हम क्या कहेंगे, यांत्रिक कंप्यूटर भी कह सकते हैं और विश्लेषणात्मक इंजन भी कह सकते हैं। ठीक है, तो विश्लेषणात्मक इंजन अगर वर्ड लिखा हुआ जाता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपके पास सीधा सा ऑप्शन है, हिंदी इंग्लिश करके देखिएगा समझ में आ जाएगा और आपको ये देख सकते हैं। तो विश्लेषणात्मक इंजन जो है ये विकसित किया था इन्होंने, आविष्कार किया था। आपको डेट पूछ ली जाए तो 1833 से 1871 के बीच में किया था और इन्हें कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। और प्रथम कंप्यूटर जो है उसका प्रथम कंप्यूटर का आ, किसे बोला जाता है, किसने किया था प्रथम कंप्यूटर का आ, आपका आविष्कार, तो आपके कौन है, चार्ल्स बेबेज ने किया था। ये एक यांत्रिक कंप्यूटर था जो सरल गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था, जो सरल गणना होती थी, इसमें भी सरल लिखा हुआ है, ठीक है, सरल वर्ड लिखा हुआ है कि जो इजी वाली जो एकदम सरल सरल जो आपकी काउंटिंग होती है उस सरल काउंटिंग को करने के लिए आपके लिए ये बहुत ही शक्तिशाली था। लेकिन अगर इसमें बहुत ही जटिल, बहुत ही जटिल अगर आपको इसमें कठिन जो है जटिल आपके बहुत ही हार्ड मतलब बहुत हाई लेवल की जैसे मिलियन बिलियंस की जो मैं बात कर रही थी कि आपकी इतनी अगर काउंटिंग करनी है अरबों खरबों में तो वो वाली काउंटिंग करने के लिए ये पर्याप्त नहीं था, ठीक है। इसकी जो पावर थी, इसकी जो क्षमता थी, इसकी कार्य करने की जो शक्ति है वो इतनी नहीं थी कि ये इतनी पावरफुली गणना कर सके, तो ये सिर्फ इतना ही कर सकता था। तो ये शब्द याद रखने, कई बार क्या होता है जो थ्योरी वाले क्वेश्चन आते हैं उनमें ऐसा ही लिखा हुआ होता है कि क्या ये सरल गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था या ये एक यांत्रिक कंप्यूटर था जो कि सरल गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली नहीं था। जटिल, यहाँ पे सरल की जगह जटिल गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था, ऐसे शब्द लिखे हुए आते हैं। तो बिल्कुल भी भ्रमित नहीं होना है, क्योंकि एग्जाम के अंदर भी क्या होता है कि छोटे-छोटे शब्दों से ही आपको जो है कंफ्यूज किया जाता है। ऐसे शर, मतलब बिल्कुल जो छोटे-छोटे शब्द होते हैं ना, कई बार इन छोटे शब्दों की ही हेरफेर होती है। आप लोगों ने अगर कंपटीशन एग्जाम दिए हैं तो आप लोग इस चीज़ को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि अभी के वर्तमान में जितने भी कंपटीशन एग्जाम हो रहे हैं उन कंपटीशन एग्जाम में अगर थ्योरी वाले क्वेश्चंस आते हैं, कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन आते हैं, तो उनमें आप देख सकते हैं कि पूरी लाइन जो है बिल्कुल एज इट इज़ सही है।
पूरी लाइन क्या है, एज इट इज़ बिल्कुल सही है, लेकिन उसके अंदर छोटे छोटे से जो आपके डिजिट्स होती है, कुछ अंक है, चाहे आपकी जो एज से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें यहाँ पे मतलब जो भी अंक वाले होते हैं, सन वगैरह होते हैं, डेट्स वगैरह होती है, वो चेंज कर देते हैं और बाकी पूरी लाइन एज इट इज़ लिखी हुई रहती है, तो वो आपके कंफ्यूजन क्रिएट करता है। अब जब वो कंफ्यूजन क्रिएट हुआ तो आपने तो क्या किया, आपने पूरी लाइन पढ़ी और आपने सोचा बिल्कुल सही है, ये तो मैंने पढ़ा था, एक भी शब्द ऊपर नीचे नहीं है, आपने ऐसा पढ़ा था। लेकिन आप ये सोचिए कि आपने जो पढ़ा था उसके अंदर जो शब्द लिखे हुए थे, जो अंक लिखे हुए थे, वो अंकों की फेरबदल की गई है। अभी जैसे वोटर आईडी के लिए एटीन, सिक्सटीन उम्र लिखी हुई रहती है कई बार, फिर एटीन भी, कई बार ट्वेंटी वन भी लिख दी जाती है कि लड़के की इतनी होनी चाहिए, लड़की की इतनी, और मेल फीमेल मतलब लड़का और लड़की की एज में इस तरीके से। तो कई बार अठारह की जगह सोलह लिखा होता है, लड़के की अठारह लिखा होता है, लड़की की सोलह लिखा होता है। हम लोग क्या करते हैं, जल्दी से पढ़ करके और उसे टिक कर देते हैं, लेकिन आंसर कुछ और ही होता है। तो ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है कि आपको एग्ज़ाम के अंदर ऐसी कोई चीज़ लिखी हुई आए और आप उसे बहुत जल्दबाजी में पढ़ें और आपने बोला कि मैडम ने पढ़ाया था चार्ल्स बेबेज के बारे में और ये कंप्यूटर के जनक होते हैं, ये वो सब कुछ, और सरल गणना मतलब पूरा पढ़ रहे हैं, गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था। यहाँ सरल की जगह अगर कठिन लिखा हुआ आ गया तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है, जो कि आप लोगों को नहीं होना है, ठीक है, आप लोगों को बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके सामने हेनरी एडवर्ड एंड रॉबर्ट्स है, इनके बारे में देखते हैं। ये इनकी इमेज है, आप लोग देख सकते हैं। मत बोलिएगा कि ये कौन है, हमने तो देखा ही नहीं, इनको इमेज नहीं देखी थी तो इमेज लेके आई हूँ। इमेज देखिए, और जैसे कि कई बार क्या होता है कि हम जब क्लास में पढ़ रहे होते हैं, थ्योरी वाला जब हमारा सेक्शन चल रहा होता है, तो हम अगर इमेज के थ्रू अगर कोई चीज़ पढ़ते हैं, जैसे अभी मैंने आपको आईसीटी में पढ़ाया था, आ, हमारी जो लास्ट क्लास हुई थी उसमें मैंने आप लोगों को बताया भी था कि आईसीटी एक ऐसी चीज़ है कि जब हम एडवांटेज और डिसएडवांटेज जब पढ़ रहे थे तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एडवांटेज के अंदर ये लिखा हुआ था कि आईसीटी जो है एक शिक्षक को ऐसी चीज़ प्रोवाइड करवाती है, मतलब ऐसी सुविधा जो है वो प्रदान करती है कि उस सुविधा के माध्यम से, उन उपकरणों के माध्यम से या उन जो है सारे सॉफ्टवेयर के माध्यम से एक विद्यार्थी के बीच में जो है अपना जो भी आप परफॉर्मेंस देना चाहते हैं उसे बहुत अच्छे से सुधार सकते हैं। या आप जो टॉपिक पढ़ाना चाहते हैं उस टॉपिक में क्या होता है, कई बार वो बहुत ही जटिल होता है, बहुत कठिन होता है, बहुत हार्ड होता है, उसकी टर्म्स बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, उसके शब्द उच्चारण करने में मतलब बहुत दिक्कत आ रही होती है या उसको समझाने में, एक्सप्लेन करने में। तो आईसीटी के माध्यम से हम इमेज वगैरह ला करके, आईसीटी के माध्यम से हम इमेज वगैरह ला करके और सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से प्रोवाइड करवा सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें आपको जब बहुत अच्छे से प्रोवाइड हो जाती है और आप उसे अंडरस्टैंड करते हैं तो मुझे ये बताइए कि क्या आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट नहीं हो जाती है? हो जाती है ना, तो ऐसा ही है कि जब आप लोग जब आप लोग बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें आईसीटी के माध्यम से पढ़ते हैं तो आपके दिमाग में ये इमेजेस जो है वो फीड हो जाती है कि हाँ, हम चार्ल्स बेवेज की बात कर रहे थे तो चार्ल्स बेवेज कौन थे, हमने चार्ल्स बेवेज की फ़ोटो देख ली। चार्ल्स बेवेज ने जो आविष्कार किया था एनालिटिकल कंप्यूटर का, वो एनालिटिकल कंप्यूटर मैंने आपको दिखा दिया कि इस तरीके की कोई मशीन थी जो कि अभी वर्तमान के आधुनिक मशीन जो है उनसे इनको आप रिलेट कर सकते हैं इस वाली इमेज को कि ऐसी आधुनिक मशीनें हमारी हुआ करती है। लेकिन इन्होंने जो कंप्यूटर का निर्माण किया वो सिर्फ और सिर्फ एक सरल गणना करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। इन्हें कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। वहीं अगर हम एडवर्ड की बात करते हैं, एडवर्ड एड रॉबर्ट्स की बात करते हैं, तो इनकी आप इमेज देख सकते हैं कि ये आपके एडवर्ड है। नेक्स्ट देखिए कि हेनरी एडवर्ड जो है ये कौन थे, क्या है, इनके बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं। यस, देखिए कि हेनरी एडवर्ड जो है ये आपके एक अमेरिकी इंजीनियर हैं, उद्यमी हैं और चिकित्सक थे, ठीक है। अब आपको कई बार एग्जाम के अंदर जब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये जरूरी नहीं है कि कंप्यूटर वाला जो हम पोर्शन पढ़ रहे हैं ये आपके सिर्फ और सिर्फ आईसीटी के अंदर ही आपका नेट जेआरएफ के लिए ही है। आप जो भी कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं उसमें अगर कंप्यूटर का सिलेबस है, सिलेबस में अगर कंप्यूटर टॉपिक है आपका, तो उसके लिए भी ये वाला टॉपिक आपके लिए बहुत यूजफुल है, तो आप बहुत ध्यान से पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपके जो इजी वाले एग्जाम्स होने वाले हैं उनमें ऐसी टर्म्स और जो है आपकी यूज़ की जाती है और आपको सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये एक अमेरिकी इंजीनियर भी थे, उद्यमी भी थे और चिकित्सक भी थे। इन्होंने 1975 में व्यावसायिक रूप से सफल पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार किया। अब यहाँ पे एक शब्द लिखा हुआ है, अगर आप लोगों ने गौर किया हो तो, पर्सनल कंप्यूटर का, ठीक है, और वो भी व्यावसायिक रूप से सफल, ठीक है, कॉमर्शियली जो आपके सफल कंप्यूटर है और पर्सनल, वो भी उसका आविष्कार किया था। अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वप्रथम पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था, तो आप वहाँ पे किसका नाम लिखेंगे, एडवर्ड का नाम लिखेंगे, वो टिक भी आप हेनरी एडवर्ड ही करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सर्वप्रथम जो है कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था, तो उसमें आप ये देखिए कि पर्सनल लिखा हुआ है या एनालिटिकल कंप्यूटर लिखा हुआ है, पर्सनल लिखा हुआ है या एनालिटिकल कंप्यूटर लिखा हुआ है, ये आपको मालूम होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था, व्यावसायिक रूप से किसने किया था, आपके एडवर्ड ने किया था। तो हेनरी एडवर्ड एंड रॉबर्ट्स जो है इन्होंने आपके पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार किया। ये लाइन आपको याद रखनी है। इन्हें अक्सर पर्सनल कंप्यूटर के पिता के रूप में जाना जाता है।
अब अगर कंप्यूटर के जनक को पूछा जाए आपको कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, तो चार्ल्स बेबेज है। लेकिन यहाँ पे लिखा है कि पर्सनल कंप्यूटर, ठीक है, इस शब्द को याद रखिएगा, इसीलिए मैं बार बार इस पे जो है इतना प्रेशराइज होकर के बोल रही हूँ, इतना बार बार इसीलिए रिपीट कर रही हूँ। कई बार क्या होता है, हमें सिर्फ इतनी सी याद रहती है लाइन कि कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बेबेज है, तो हमें अगर एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाए सीधा सीधा कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बेबेज है, लेकिन अगर यहाँ पे पर्सनल कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है या जनक किसे कहा जाता है, तो हमें आंसर में हेनरी एडवर्ड करना है। क्या करना है? हेनरी एडवर्ड करना है। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ चार्ल्स बेबेज कर दें, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ठीक है, आप लोग क्लास को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, आप लोगों को बोलना पड़ता है बार बार, आपकी अपनी क्लास है। आप लोग जब क्लास में प्रेजेंट होते हैं, क्लास लाइक करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों को समझ में भी आ रहा होगा जो भी मैं पढ़ा रही हूँ, ऐसा तो है नहीं कि जो भी पढ़ाया जा रहा है आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा तो नहीं है ना। पता चले कि मैं आगे आगे पढ़ाई जा रही हूँ, पीछे का पूरा सुपड़ा साफ हो रहा है, ऐसा मत करिएगा। हर दो से तीन दिन में आपको क्या करना है, क्लास का रिवीजन करना है, चाहे आप स्पीड बढ़ा करके करें, मैंने आपको बोल रखा है, चाहे आप स्पीड बढ़ा करके क्लास देखें, लेकिन आपको क्लास वापस रिवाइज ज़रूर करनी है, क्योंकि अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो आप जो है जो भी पढ़ रहे हैं वो अच्छे से याद नहीं रख पाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर तो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वहाँ पे आपका दिमाग एकदम एक्टिव होना चाहिए, एकदम क्विकली आपके पास जो है सारे आंसर्स होने चाहिए कि हाँ इस क्वेश्चन का ये आंसर है, इस क्वेश्चन का ये आंसर है। वहाँ ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कि काश मैं पढ़ लेता या पढ़ लेती तो शायद मेरे को ये चीज़ मैं अच्छे से सॉल्व कर पाती। इस बार नेट जेआरएफ में बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे जिनके पाँच से छः नंबर कम हो गए होंगे या दस नंबर जो कम पड़ रहे होंगे, तो ये चीज़ हमें नहीं रखनी है, ठीक है। हमें क्या करना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है। और मेरे को कोई बच्चे पूछ भी रहे थे कि अब हम क्या करें, कौन सी बुक लें, कौन सा क्या करें। आपको जो पढ़ाया जा रहा है उसे पढ़िए और मस्त रहिए। आपको जो सेकंड पेपर है वो सर तैयार करवा रहे हैं आपका हिस्ट्री वाला, पब्लिक एड जल्दी ही आपके स्टार्ट हो जाएगा, पॉलिटी आपका चल ही रहा है, ठीक है, सोशियोलॉजी भी चल रहा है। अब आपका जो फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट पेपर में जो यूनिट्स आपकी चल रही है उन्हें पढ़ते रहिए। टाइम बहुत कम है, टाइम अब आपके पास ज़्यादा नहीं है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा कि अगर आप मंथ देखें या आप टाइम देखें, सारी चीज़ों को ओवरऑल देखते हुए आपके पास टाइम अब बहुत ही कम है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। आप लोग बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं करना है, बहुत अच्छे से आप लोगों को तैयारी करनी है। पीवाईक्यू क्वेश्चंस वगैरह जो है आपके फिर से जल्दी ही मैं मैराथन क्लासेस लेके आऊँगी, जिससे कि आप लोगों की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। हमने कम्युनिकेशन में 2019 वाले तो कर लिए थे, कम्युनिकेशन में जल्दी ही कम्युनिकेशन प्लस आईसीटी दोनों के ही मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लेके आऊँगी, आपकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है।
और ये बहुत ज़रूरी है। और आप लोग भी अभी क्या करेंगे, आप मार्केट में अगर मॉक टेस्ट वगैरह मिलते हैं, जो पेपर वगैरह है वो लेके आइए, उनसे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। क्योंकि क्या होता है कई बार आप लोग ऐसे सोचते हैं, हर विद्यार्थी के मन में आता है, नो डाउट, हम लोग भी जब, मैं भी जब मैं स्टूडेंट लाइफ में थी तो मैं ऐसा सोचती थी कि एक बार मेरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद में मैं जो है बहुत अच्छे से कंप्यूटर सॉरी कंप्यूटर वर्ड बीच में आ गया कि मैं एक बार सिलेबस कंप्लीट कर लूँ, देन उसके बाद में मैं बहुत अच्छे से टेस्ट दूंगी, बहुत अच्छे से टेस्ट दूंगी। लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है। आप जो भी पढ़ रहे हैं, आप जो भी पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, खुद पे विश्वास रखिए। दस जगह से पढ़ने से अच्छा है एक जगह से पढ़िए। आप जो भी टेस्ट दे रहे हैं बस ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट दीजिए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट देंगे आपकी चीज़ें, आपके कॉन्सेप्ट उतने अच्छे से क्लियर होते जाएंगे। कई बार कुछ टॉपिक्स में से कुछ ऐसी टर्म्स होती हैं जो हमसे छूट जाती है, वो क्या होती है हमारे क्वेश्चन पेपर के द्वारा हमें टर्म्स मिल जाती हैं और हम उन्हें बहुत अच्छे से जो है अंडरस्टैंड कर पाते हैं। तो बार बार प्रैक्टिस करने से ये चीज़ों का फ़ायदा होगा। तो आप कभी भी ये ना सोचें कि एक बार हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम टेस्ट देंगे, क्योंकि सिलेबस तो आज तक किसी का कंप्लीट हुआ नहीं, और जिनका हो जाता है उनके लिए तो बहुत ही हेड्स ऑफ है, बहुत ही अच्छी बात है, बेस्ट ऑफ लक है उनको। और वैसे ऑलमोस्ट ये छोटे से एग्ज़ाम हैं, इनमें तो हो जाता है, लेकिन फिर भी कई बार पूरा कवर्ड नहीं हो पाता है। तो आपको यही करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट देने हैं, आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब हम बात करते हैं फंक्शंस की। कंप्यूटर के फंक्शंस क्या-क्या हैं। तो कंप्यूटर द्वारा data input, data processing, data संचय, डाटा निर्गमन का कार्य किया जाता है। अब यहाँ जो शब्द लिखे हुए हैं एक एक करके हम देखते हैं। कंप्यूटर द्वारा डाटा इनपुट, फर्स्ट वर्ड लिखा हुआ है इनपुट, ठीक है, और एक आपका है प्रोसेसिंग है, एक है आपका आउटपुट। अब मुझे बताइए इनपुट किसे कहते हैं, आउटपुट किसे कहते हैं, प्रोसेसिंग किसे कहते हैं? एनीवन कोई अच्छे से बता सकता है? आप लोगों ने अच्छे से कंप्यूटर देखा कि कंप्यूटर किन दो चीज़ों से मिलकर के बना है, ये मैंने आपको पढ़ा दिया है। अब वो जो आपके हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर है उनके अंदर वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर किस प्रकार से फंक्शंस करते हैं, किस प्रकार से कार्य करते हैं, वो देखते हैं एक बार हम कि इनपुट क्या होते हैं, आउटपुट क्या होते हैं, स्टोरेज कैसे होता है, प्रोसेसिंग कैसे होता है, वो एक एक करके देखते हैं क्या होता है। ये एग्जाम में एक तो सबसे पहले ये देखिए इसके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, इनके क्वेश्चंस आते हैं। तो जो चीज़ आपके सामने है वो उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए आपको चलना है, क्योंकि एग्जाम में आपके इनके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं कि इनपुट किसे कहते हैं और आउटपुट के अंदर कौन-कौन से उपकरण आते हैं, आउटपुट किसे कहते हैं, आउटपुट किससे मिलता है आपको, प्रोसेसिंग में क्या-क्या होता है। तो यहाँ पे एक इमेज देखिए कंप्यूटर की। यस, ये जो आपको कंप्यूटर नजर आ रहा है, इस कंप्यूटर के अंदर क्या हम इसे कंप्यूटर बोलेंगे, पहले तो ये बताइए।
क्या आपके सामने जो ये इमेज नज़र आ रही है, क्या हम इसे कंप्यूटर बोल सकते हैं? नहीं ना, हम इसे कंप्यूटर नहीं बोल सकते, ना ही हम इसे कंप्यूटर सिस्टम बोल सकते हैं। क्यों नहीं बोल सकते? अब दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि जब तक ये वायर से एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं होंगे, जब तक ये वायर से एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं होंगे तब तक इसे हम कंप्यूटर सिस्टम नहीं कह सकते। इसे कंप्यूटर सिस्टम तब कहा जा सकता है जब ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हो, इनका वायर से जब ये कनेक्टेड होंगे तो ही हम इसे क्या कहेंगे, कंप्यूटर सिस्टम कहेंगे। अब इसके अंदर आपके कीबोर्ड है, माउस है, सीपीयू है और ये आपका मॉनिटर है। तो अब आपका ये जो कीबोर्ड है और ये माउस, यहाँ लिखा हुआ है कि ये इनपुट डिवाइसेज है, ठीक है। अभी जो आपके सामने आपको शो हो रहा है इन्हीं के थ्रू आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। लिस्ट तो काफ़ी लंबी चौड़ी है, ठीक है। अभी मैं जिस माइक से बात कर रही हूँ, मेरी आवाज़, मैं जो पढ़ा रही हूँ आप लोगों को, मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुँच रही है, ठीक है। तो मैं क्या कर रही हूँ, अब मैं इनपुट दे रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। मेरा इनपुट जा रहा है किसमें, माइक में, और आप लोगों के पास में जो स्पीकर है आपके फ़ोन में, या आप जिस टैब में पढ़ रहे हैं, जिस लैपटॉप में पढ़ रहे हैं, जहाँ से भी आप यूट्यूब से क्लासेस ले रहे हैं, आपके फ़ोन में या उस उपकरण के अंदर लगा हुआ जो आपका माइक है, उससे क्या हो रहा है, आपको आउटपुट निकल के आ रहा है। क्या हो रहा है, आउटपुट निकल के आ रहा है। तो आप इससे समझ सकते हैं कि मैं जो बोल रही हूँ वो माइक के थ्रू आप तक जो आवाज़ पहुँच रही है, तो यहाँ से तो मेरा इनपुट हुआ, लेकिन आपके पास जो आवाज़ पहुँच रही है वो आपके माइक के थ्रू पहुँच रही है, तो उसे हम आउटपुट कहते हैं। तो इसका इस तरीके से कार्य होता है। अब यहाँ जो ये इनपुट है इसे क्या कहते हैं, इनपुट किसे कहते हैं कि जिन उपकरणों के माध्यम से, जिन उपकरणों के माध्यम से एक यूज़र जो होता है, जो यूज़र होता है वो क्या कहता है, कमांड देता है। जिन उपकरणों के माध्यम से, जिन उपकरणों के माध्यम से एक यूज़र जो है वो कमांड देता है, और कमांड देने के बाद में वो कमांड जो है, वो जानकारी जो है, वो जो सूचना आपने भेजी है इनपुट के माध्यम से, चाहे वो आपने कीबोर्ड के थ्रू भेजी हो, चाहे आपने माउस के थ्रू भेजी हो, चाहे आपने कीबोर्ड के थ्रू भेजी हो, चाहे माउस के थ्रू भेजी हो। यहाँ देखिए एक बार कि आपने जो भी इनपुट किया है, ठीक है, अब वो इनपुट किसने, किससे किया है आपने, आप एक खुद यूज़र हैं, आप खुद यूज़ कर रहे हैं, आप क्या हैं, आप एक यूज़र हैं, ठीक है, आपने यूज़ किया है, तो आप जो भी कमांड देंगे, आपने क्या किया, कमांड दी, मैंने माइक को कमांड दिया है, मैं बोल रही हूँ। अब इस माइक का काम है कि आप तक आवाज़ पहुँचाना, ठीक है, पर ये तो मेरी सिर्फ इनपुट ले रहा है, ये मेरी आवाज़ को सिर्फ ले रहा है, लेकिन बीच में जो और माध्यम बने हुए हैं, जो प्रोसेस हो रहा है, प्रोसेस होकर के माइक के थ्रू आप लोगों तक आवाज़ पहुंच रही है, तो वहां से आपको आउटपुट मिल रहा है। ये आपको आउटपुट नहीं दे रहा है, इसने तो सिर्फ मेरा इन, मुझसे इनपुट लिया है, मैं ये सिर्फ मेरी कमांड ले रहा है, मेरी कमांड सुन रहा है, लेकिन आपके पास जो माइक है वो क्या कर रहा है, वो आपको आउटपुट निकाल के दे रहा है। तो यहाँ से आपने जो भी इनपुट दिया है इन उपकरणों के माध्यम से, किसके माध्यम से, इन उपकरणों के माध्यम से, जिन उपकरणों के माध्यम से आप कमांड दे रहे हैं उसे इनपुट कहते हैं। इनपुट होने के बाद में ये आपका सीपीयू है, इस सीपीयू के अंदर क्या होता है, वो पूरी जो कमांड आपने दी है, जो सूचना, जो जानकारी आपने दी है, वो इसमें प्रोसेस होगी। क्या होगा, प्रोसेस होगी। प्रोसेस होने के बाद इसके अंदर रैम और रोम मेमोरीज होती है, रैम रोम मेमोरीज होती है, ठीक है। Read only memory, random access memory, ये हम इनकी फुल फॉर्म देखेंगे क्योंकि एग्जाम में सीधी सीधी इनकी फुल फॉर्म्स पूछी जाती है, ठीक है। एग्जाम में सीधी सीधी फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो आपको याद रखना है कि इनके अंदर कुछ मेमोरीज, कुछ डिस्क वगैरह होती है, कुछ सीडीज वगैरह होती है, तो इनके अंदर स्टोरेज होती है, ठीक है। ये आपकी क्या है, स्टोरेज है, मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी है, इनके बारे में भी हम आगे एक एक करके पढ़ेंगे। तो यहाँ जब स्टोरेज होती है और वो प्रोसेस होती है, आपने जो कमांड दी वो प्रोसेस होगी, प्रोसेस होकर के आपको इस मॉनिटर के थ्रू स्क्रीन के ऊपर शो होगा, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर शो होगा, आपने जो भी कमांड दिया था वो आपको शो होगा, पूरी जानकारी प्रोसेस होकर के। तो यहाँ से शो हो रहा है, उस शो होने को हम क्या कहते हैं, आउटपुट डिवाइस कहते हैं। क्या कहते हैं, आउटपुट डिवाइस कहते हैं। अब जरूरी नहीं है कि आपको स्क्रीन पे ही आउटपुट मिले, ठीक है, आप प्रिंटर के थ्रू भी आप जो है आउटपुट ले सकते हैं। यहाँ आइए फिर से, तो आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन के अंदर, एग्जाम में क्वेश्चन में इस प्रकार के जो है ये डायग्राम बने हुए होते हैं और आपको पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से इन चारों में से कौन से सही है। तो आपको इनपुट के बाद अगर स्टोरेज लिखा हुआ है डायरेक्ट तो भी गलत है, क्योंकि इनपुट होने के बाद में प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेसिंग होने के बाद में वो स्टोरेज होगा और स्टोरेज रैम रोम के अंदर स्टोरेज होगा, देन उसके बाद में वापस से वो प्रोसेस होगा और उसके बाद प्रोसेस होने के बाद आपको आउटपुट मिलेगा। तो ये आपको याद रखना है कि इनपुट किसे कहते हैं, आउटपुट किसे कहते हैं, स्टोरेज किसे कहते हैं। तो इनपुट किसे कहते हैं, किसे कहते हैं, जिन उपकरणों के माध्यम से हम कमांड देते हैं और कमांड देते हैं उसे हम इनपुट कहते हैं। प्रोसेसिंग आपके सीपीयू में होती है और आपके आउटपुट में से क्या होता है, जिन उपकरणों के माध्यम से आपको फिर से जानकारी प्राप्त हो रही है उसे हम आउटपुट कहते हैं, ठीक है। और स्टोरेज में आपके रैम रोम एक्सेस मेमोरी वगैरह ये सारी चीज़ें आती है, तो आपको ये याद रखना है जिनसे हमारी प्रति वगैरह निकले। हम वैसे भी ये जो प्रोसेसिंग होता है सीपीयू इसके अंदर, इसे हम क्या कहते हैं, कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहते हैं। पढ़ेंगे हम आगे, कंप्यूटर का ब्रेन कह सकते हैं इसे। एग्जाम में कई बार सीधा सीधा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहते हैं, तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि कंप्यूटर का मस्तिष्क या कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहा जाता है। आया समझ में सभी को कि इनपुट किसे कहते हैं, आउटपुट किसे कहते हैं, प्रोसेसिंग यूनिट किसे कहते हैं। तो ये ओवरऑल सारी चीज़ें आपके सामने हैं।
तो कंप्यूटर के बारे में ये इनपुट आउटपुट के बारे में लिखा हुआ है, आगे और देखेंगे हम। यस, तो ये चीज़ आपने देखी कि किस प्रकार से होती है। आज अगर हम आ, वैसे अगर ये प्रोसेसिंग यूनिट ना हो सपोज दैट, तो क्या होगा, क्या कंप्यूटर वर्क कर पाएगा? अगर ये हार्डवेयर नहीं हो सीपीयू तो क्या कंप्यूटर वर्क कर पाएगा? क्योंकि कंप्यूटर कब बोल रहे हैं, जब उसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों हैं। लेकिन जैसे ये सीपीयू है ना, इसे आप अपने मानव मस्तिष्क के प्रकार से आप लोग जो है वो समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि आज अगर हमारा ब्रेन डेड हो जाए, ठीक है, हमारा मस्तिष्क अगर काम ना करे, आपने देखा होगा कि कई बार जो थोड़ी सी जो है ना मेंटली डिस्टर्ब जो लोग आपने देखे होंगे वो कैसे होते हैं, उनका जो दिमाग है, उनका जो मस्तिष्क है वो काम करना बंद कर देता है, या उनके अगर कोई किसी भी प्रकार की कोई डिजीज़ हो जाती है, आज हमारे ज़रा सी भी लगती है कहीं पे और सर में चोट लगी है तो बहुत ज़्यादा पैनिक करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे पूरे जो तंत्र को क्या कौन एक्टिव करके रखता है, आपका ब्रेन। अगर आपका ब्रेन एक्टिव है इसका मतलब आप एक्टिव हो, अगर आपका ब्रेन डेड हो चुका है तो आप, आप भी डेड हो चुके हो, ठीक है। आपका पूरे शरीर के अंदर होने वाली क्रियाओं का कोई जो है महत्व नहीं है, चाहे आप किसी भी प्रकार से वर्क कर रहे हैं। ऐसे ही आपके प्रोसेसिंग का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो प्रोसेसिंग होती है और आपका ये सीपीयू है, इसका अपने आप में एक बहुत बड़ा रोल होता है आपके कंप्यूटर के अंदर, क्योंकि इसके अंदर जो रैम रोम मेमोरीज होती है, जो प्राइमरी मेमोरी होती है, वही क्या करती है आपके इसको ऑपरेट करने में काम आती है। तो अभी तक हमने ये सारा देखा कि इसके फंक्शंस कैसे होते हैं, कि इनपुट होता है, प्रोसेसिंग होता है, स्टोरेज होकर के देन प्रोसेस होकर के आपको आउटपुट के रूप में जो है जानकारी वापस से मिलती है। समझ में आया सभी को? जल्दी से एक बार कमेंट कर दीजिए कि हाँ ओवरऑल जो भी पढ़ाया वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। Thank you so much.